हेलो गाइस, तो देखिए हम लोग यहाँ से Differential equation का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंटिन्यू कर रहे हैं। एक और मेरा सीरीज था तो उसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन को मैंने कवर किया था और आपको इसका बेसिक्स पता है। तो क्लास ट्वेल्व लेवल का इसमें एनसीईआरटी का क्वेश्चन भी है और कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी हैं जो कंपटीशन लेवल पे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो चूंकि आपने अगर इसको पढ़, अगर, अगर आप इसको फर्स्ट टाइम देख रहे हो और आपने इसको पहले पढ़ा हुआ है तो आप ये सारे क्वेश्चंस खुद से बना सकते हो, डेफिनेटली आपसे बनेगा। आप वीडियो को पॉज कीजिए और खुद से ट्राई कीजिए, आप देखेंगे कि ये मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगाया है जो आपके एग्जाम पर्पज से आपको काफ़ी सपोर्ट करेगा। आपसे बनेगा तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। और अगर आप एकदम बिल्कुल फर्स्ट टाइम देख रहे हो, मतलब आपने इसका कॉन्सेप्ट नहीं किया है, तब भी आपको समझ में आ जाएगा, मैं कुछ रिकॉल कर दूंगा। अदरवाइज मैं सजेस्ट करूंगा कि जो मेरा वो जो बिल्कुल इनिशियल लेक्चर है, ठीक है, तो उसको आप देख लेंगे तो ज़्यादा आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। देख लेते हैं वन बाई वन। जैसे देखो यहाँ पे degree और order से रिलेटेड क्वेश्चन तो आता ही रहता है एग्जाम में। तो पहला क्वेश्चन आपको यही पूछा है कि degree ऑफ Differential equation क्या होगा, ठीक है। तो देखिए order और degree का सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि पहले जब आप Differential equation की बात करते हैं, ठीक है, तो order क्या होता है। तो order के लिए आपको देखना पड़ता है कि उस Differential equation में आ, सबसे लार्जेस्ट order का डेरिवेटिव कौन है, ठीक है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ये हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे d three y by d x cube है, यानी ये तीन order का डेरिवेटिव है, यहाँ पे तो वन ही है और ये फोर order का डेरिवेटिव है, ठीक है। तो जो सबसे लार्जेस्ट होगा, यानी इसको कह सकते हैं हाईएस्ट order डेरिवेटिव, ठीक है, in the equation H O D, highest order derivative, जो सबसे ज्यादा, जो सबसे हाईएस्ट order का होगा उसी का जो order है ना, उसको पूरा Differential equation का क्या कहते हैं हम लोग, order कहते हैं, ठीक है। तो हम लोग कह सकते हैं कि order क्या होता है, order ऑफ Differential equation होता है, ठीक है, क्या, order of highest order derivative in equation, ठीक है, इन Differential equation. तो यहाँ पे आप देखते ही बोल दोगे अगर order की बात होती तो ये तो इजी था कि आप बता दोगे फोर है, ठीक है। बट आपसे पूछा है degree, और मोस्टली क्वेश्चन में degree पूछता रहता है। तो देखो degree के लिए ये शर्त है ना कि जो Differential equation है उसका दोनों साइड, यानी आपका लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों क्या होना चाहिए, पॉलिनोमियल के फॉर्म में होना चाहिए, तभी वो आपका Differential equation होगा, ठीक है। और पॉलिनोमियल में जब पॉलिनोमियल की हम लोग बात करते हैं तो उसमें फिर कोई स्पेशल फंक्शन नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पे लॉग है, ठीक है, या साइन हो सकता है, कोई एक्सपोनेंशियल फंक्शन हो सकता है, ट्राइगो का हो सकता है, तो कोई भी स्पेशल फंक्शन नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो लॉग है, तो लॉग की वजह से अब इस का इधर का जो फॉर्म है, जो इसका राइट हैंड साइड का फॉर्म है, ठीक है, वो क्या है, पॉलिनोमियल में नहीं है। लेफ्ट हैंड साइड का तो है बट राइट हैंड साइड का नहीं है। तो ओवरऑल ये Differential equation आपका क्या है, not well define for the degree, degree के लिए डिफाइन नहीं है। तो degree चूंकि आपसे पूछा है तो आप क्या बोलेंगे, यहाँ पे डिफाइन नहीं है, so none of the above आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। और अगर यहाँ पे होता नॉट डिफाइन तो हम लोग उसको चूज कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से काम करना होता है। Order जो है किसी भी कंडीशन में आपको पता चल जाएगा, बस उसमें आपको सिंपली जो हाईएस्ट order डेरिवेटिव का टर्म है उसको आपको देखना होता है।
चलो अब देखो, अब आपका क्वेश्चन नंबर आप टू को देखोगे तो ये भी इसी टाइप से है। हम लोग देखेंगे यहाँ पे तो आपको अगेन degree पूछा है, ठीक है। और ये जो इसका लेफ्ट हैंड साइड है, तो लेफ्ट हैंड साइड में हम लोग देख रहे हैं कि एक यहाँ पे स्पेशल फंक्शन है ट्राइगोनोमेट्री का, ठीक है। तो ये इसको पोलिनोमियल नहीं होने देगा, सो इसका degree डिफाइन नहीं होगा, so again none of the above कह देना, यहाँ पे कोई जो है degree करेक्ट नहीं है, ठीक है, नॉन ऑफ दिस भी हो सकता है, और या तो आपको दे सकता है कि नॉट डिफाइंड, ठीक है, तो कुछ भी आप कर लेंगे। फिर देखो यहाँ पे बोल रहा है कि the order of Differential equation, इसका order क्या होगा, तो ये तो order पूछा है, तो order बताना तो ईजी है। एच ओ डी यानी हाईएस्ट order डेरिवेटिव यहाँ पे कौन है, तो ये वाला है, ठीक है, जिसका order टू है, तो पूरे Differential equation का order भी टू ही कहलाएगा। ये तो बिल्कुल लॉलीपॉप क्वेश्चन है, आई होप आप पहले से जानते होंगे। फिर देखो यहाँ पे order और degree पूछा है अगेन, ठीक है, इस Differential equation का, जहाँ पे ये आपको रो इक्वल टू दिस दिया हुआ है। तो पहले हम लोग को left hand side right hand side को पोलिनोमियल के फॉर्म में करना पड़ेगा। तो इसके लिए हम लोग इसको देखो ऐसे कर सकते हैं, और रो, ठीक है, d two y by d x square, इसको हम लोग इसको जो डिनोमिनेटर क्रॉस कर दिए, इधर आपका बचेगा one plus d y by d x का होल स्क्वायर, ठीक है, इसका पूरा पावर क्या हो गया थ्री बाई टू। अब देखिए, अब चूँकि थ्री बाई टू है, ठीक है, एक रेशनल पावर है, इसको भी आपको हटाना पड़ेगा, तो उसके लिए आप स्क्वायरिंग कर दीजिए दोनों, दोनों साइड। स्क्वायरिंग करेंगे तो क्या आ जाएगा, ठीक है, तो ये देखो ये आ जा रहा है, ठीक है जी, ये स्क्वायर कर दिए, इधर आ गया आपका one plus d y by d x का होल स्क्वायर का पावर होल क्यूब हो गया, ठीक है। अब देखिए, अब आपको order तो पता करना काफी ईजी है, क्योंकि इसमें एच ओ डी कौन है, हाईएस्ट order डेरिवेटिव कौन है, तो यही है दो order का, तो order आपका तो दो ही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, degree क्या होता है, तो degree जो है जहाँ से आप order निकाल रहे हो वहीं से degree निकल जाता है। degree क्या होता है, degree होता है, ठीक है, degree of, of H O D, यानी जो हाईएस्ट order डेरिवेटिव था उसका जो degree है सो देख लीजिए। तो एच ओ डी मेरा यही है, इसका degree टू है, तो Differential equation का degree भी क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो ये काफी सिंपल है, आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा कि order भी टू है और degree भी टू है, ठीक है। चलो आगे बढ़ो, फिर क्या है नेक्स्ट हमारा फाइव नंबर। अब आपसे बनने लगेगा, आप वीडियो पॉज कीजिए, बनाइए, ठीक है, डेफिनेटली आपसे बन ही रहा होगा। यहाँ पे भी देखो पहले पोलिनोमियल फॉर्म में कर दो, तो आप थोड़ा सा फास्ट भी कर सकते हैं हम लोग, कैसे करेंगे, d two y by d x square का पावर होल फाइव है, ठीक है। तो ये जो नीचे है इसको आप एलसीएम ले लीजिए, तो यहाँ पे आपके क्रॉस हो जाएगा d three y by d x cube, ठीक है जी, प्लस यहाँ पे बचेगा four d two y by d x square का पावर होल थ्री और प्लस, ठीक है, d three y by d x cube, यहाँ पे भी आपका ये एलसीएम वाला टर्म मल्टीप्लाई होगा, तो ये दोनों सेम है, ठीक है, सेम मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ पे मैं स्क्वायर कर देता हूँ, ओके। और इधर आपका आ जाएगा x square minus one d three y by d x cube. अब दोनों साइड में आपका पोलिनोमियल का फॉर्म है, ठीक है। तो हम लोग ये देखेंगे कि यहाँ पे आपको order बताना है और degree, order आपका एन है, order एम है, degree एन है, तो एम और एन का वैल्यू बताना है, ठीक है। तो आप देख लो एच ओ डी कौन है, मतलब हाईएस्ट order डेरिवेटिव जो यहाँ पे यूज किया गया है। तो जो हाईएस्ट order डेरिवेटिव है वो तीन ही order का है, चाहे यहाँ पे देखिए या यहाँ पे या यहाँ पे, तो तीन ही order का है, ठीक है। तो order हमारा जो है वो क्या हो गया, थ्री। अब देखो, अब ये जो हाईएस्ट order डेरिवेटिव है इसमें सबसे बड़ा degree कौन है, तो देखो सबसे बड़ा degree आपका टू है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वन है तो ये नहीं चलेगा। तो आप सबसे बड़ा मत देख लीजिएगा, ठीक है, ये फाइव को नहीं देखना, हमको एच ओ डी को सिर्फ देखना है। तो एच ओ डी यहाँ पे देखो ये है, ये है, ये है, तो इसमें हमको देखना है, तो इसका वन है, यहाँ भी वन है, तो यहाँ पे टू है, तो जो सबसे मैक्सिमम है वो आपका टू है, ठीक है। तो एम का वैल्यू थ्री होगा, एन का वैल्यू टू होगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। क्लियर है। चलो अब बढ़ते हैं आगे। अब देखो यहाँ पे फिर से एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। तो सिक्स नंबर में क्या बोलता है, बोलता है सॉल्यूशन ऑफ Differential equation. देखिए इसका Differential equation का सॉल्यूशन पूछा है, ठीक है, जबकि हम लोग अभी जस्ट बेसिक से स्टार्ट किए हैं। तो देखो Differential equation को सोल्व करने का काफ़ी टेक्निक भी है और डिफरेंट हायर हायर मेथड जो है, जो कि बीएससी वगैरह में यूज़ होता है, हम लोग वो भी बात कर चुके हैं। बट यहाँ पे फ़ौरन से जो है ना आपको बहुत बड़ा मेथड लगाने का जरूरत नहीं है। आप देखो यहाँ पे कि यहाँ पे आपको जो आंसर दिया हुआ है वो बहुत सिंपल दिया हुआ है, y इक्वल टू टू, यहाँ पे एक लाइन है, यहाँ पे भी एक लाइन है, ठीक है, यहाँ पे आपको एक पैराबोला है। इन चारों में से कौन करेक्ट होगा, तो इसको आप हिट एंड ट्रायल से भी कर सकते हैं काफ़ी जल्दी, ऑप्शन एलिमिनेट करके, ठीक है। जैसे हम y इक्वल टू अगर टू देखें तो y इक्वल टू टू देखेंगे तो dy by D x क्या हो जाएगा, इसका जीरो हो जाएगा, तो जीरो तो इसको सेटिस्फाई नहीं करता है, ठीक है, तो इसलिए ये नहीं हो सकता। ओके, मैं काफ़ी जल्दी आपको दिखा दूंगा। अच्छा, अगर हम लोग टू एक्स की बात करें, अगर मैं टू एक्स की बात करता हूँ, y को अगर हम ले लेते हैं टू एक्स, तो dy by D x को एकदम क्विकली निकाल लीजिए, क्या हो जाएगा टू, ठीक है। फिर इसको इस इक्वेशन में डाल के देखिए तो क्या हो जाएगा, four minus two x plus y, right. अच्छा, अब ये हो गया आपका फोर माइनस टू एक्स और y का वैल्यू क्या है टू एक्स, ठीक है। तो ये आपका कैंसिल होगा, फाइनली आपको फोर बच रहा है, जबकि आपको क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, तो ये भी जो है आपको सेटिस्फाई नहीं कर रहा, ठीक है। इसको आप देख लो, यहाँ से देखोगे तो क्या हो जाएगा, तो dy by D x मेरा आ जाएगा, यहाँ से अगेन टू आएगा, ठीक है। इसको पुटअप करते हैं यहाँ पे आपका लेफ्ट हैंड साइड में, तो क्या आएगा, तो आपका आ जाएगा टू का square minus x into two plus y, y का वैल्यू क्या लिया है two x minus four, two x minus four. अब आप देखो ये क्या आ रहा है, four minus two x plus two x minus four. यहाँ पे देखिए काफी आसानी के साथ सारा कैंसिल होकर के जीरो आ जा रहा है, जो आपके आर एच एस को राइट हैंड साइड को वेरीफाई कर रहा है, that means this is the correct option, ठीक है। तो याद रखिए अगर आपको आपका एग्जाम का लेवल ऐसा है कि जहाँ पे बीएससी के क्वेश्चन सारे नहीं आ रहे हैं, तो वहाँ पे आपको ये माइंड मेकअप करके रखना है कि अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है सॉल्यूशन करने के लिए जिसका कि order मोर देन, जिसका degree मोर देन वन है, तो वहाँ पे आप हिट एंड ट्रायल से ऑप्शन एलिमिनेशन से काफ़ी जल्दी कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे अप्लाई करते हैं इसको, तो इसको भी अप्लाई करने में कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ो, फिर क्या देखो क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पे आ रहा है। सेवन बोलता है कि सॉल्यूशन ऑफ Differential equation, इसका क्या होगा।
तो देखिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे अब आप जो सिंपल separable है, सिंपल separable का मेथड है कि dy और dx को अलग अलग कर दो, उससे भी आपका काफ़ी जल्दी बन जाएगा, ठीक है। एक तो वो तरीका, दूसरा आप अगेन यहाँ पे हिट एंड ट्रायल कर सकते हो, बट ये बहुत सिंपल है। वन degree का Differential equation है तो हम लोग कैसे करेंगे, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है जी, d y by d x equal to क्या, minus one plus y square, इसको इधर कर दिया। अब यहाँ पे आप सिंपल इसको ऐसे कर दो, d y by one plus y square equal to क्या, minus d x by one plus x square. ऐसे ये सिंपल ही सेपरेट हो गया, मतलब एक तरफ ओनली एक्स का टर्म है, दूसरे तरफ ओनली वाई का टर्म है, ठीक है। इसको बोलते हैं सिंपल separable मेथड, मतलब कि आपको बस सेपरेट कर देना है एक्स और वाई को। तो अब Differential equation को सोल्व करने के लिए आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, इंटीग्रेट कर दीजिए। ये आप देख रहे हो कि ये आपका tan इनवर्स वाई का फॉर्मूला है, इधर आपका आ जाएगा माइनस tan इनवर्स एक्स, ठीक है, एक कांस्टेंट सी लगा दीजिए। अब इसको थोड़ा सा और अच्छे से लिखेंगे तो tan inverse x plus tan inverse y, ठीक है, इक्वल टू इस कांस्टेंट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, tan इनवर्स सी, ऐसा फॉर्म में भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन बिल्कुल आ रहा है वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी, देख पा रहे हो वही चीज़ दिया हुआ है, ठीक है। तो काफ़ी जल्दी आपका क्वेश्चन इस तरह से बन जाएगा। आगे बढ़िए, अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पे क्या है, बोलता है the Differential equation of the family of curve. देखो यहाँ पे फैमिली ऑफ कर्व दिया हुआ है, ठीक है, जहाँ पे ए और बी क्या है आपका आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, तो इससे Differential equation आ, कैसे आएगा। तो देखिए Differential equation में ये हमको समझ करके रखना है कि Differential equation में क्या होता है, एक तो होता है Differential equation का सॉल्यूशन, ठीक है, एक क्या होता है, एक आपका होता है solution of Differential equation, solution of Differential equation. तो इसमें हम लोग जो है काफ़ी तरह का मेथड अप्लाई करते हैं, जैसे एक सिंपल separable, जैसे मैंने आपको ऊपर बताया, ठीक है, कि आप एक्स और वाई को क्या करो, अलग अलग कर दो, ठीक है, तो सिंपल separable है। फिर यहाँ पे जो एक मेथड होता है, जैसे हम लोग आगे देखेंगे कि हमारा हो सकता है ये होमोजीनियस Differential equation हो, ठीक है, तो हम उसको उसके टेक्निक से सोल्व करेंगे। हो सकता है ये लीनियर हो, होमोजीनियस में भी डिफरेंट फॉर्म होता है, लीनियर में डिफरेंट फॉर्म होता है, ठीक है। आ, फिर हो सकता है कि सिंपल सब्स्टिट्यूशन से बन जाए। तो जब सॉल्यूशन करने जाते हैं तो हम हमको डिफरेंट मेथड लगाते हैं फॉर वन degree, और जब हायर degree का होगा, ठीक है, तो वहाँ पे फिर हमारे पास में और भी डिफरेंट मेथड है जिसका मैंने चर्चा आपसे किया है, और बीएससी वगैरह में भी आप उसको पढ़ते रहते हो, ठीक है। नॉन लीनियर का एक अलग मेथड आ जाता है, जो सब हम लोग देख चुके हैं। तो एक तो होता है सॉल्यूशन ऑफ Differential equation, और दूसरा क्या होता है, दूसरा तो जब आप Differential equation को सोल्व करते हो तो आपको क्या मिलता है, आपको मिलता है एक इक्वेशन, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, दूसरा होता है कि आपको एक इक्वेशन से आपको Differential equation बनाना होता है। ये Differential equation टू इक्वेशन होता है, मतलब इसका आंसर आपको इक्वेशन में आएगा। और एक होता है कि आप इक्वेशन गिवन है उसको में, उससे आपको Differential equation लाना होता है। यहाँ पे वही चीज़ है, आपको एक इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है, और आपको बोलता है कि ये कौन सा Differential equation फॉर्म करेगा। तो इसके लिए एक आसान सा तरीका वो ये होता है कि आप बस ये देख लीजिए कि इसमें कितना पैरामीटर है, ठीक है, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट या पैरामीटर कितना है। मतलब सबसे पहले आपको क्या देखना है, number of number of arbitrary constant, arbitrary constant, ठीक है, आर्बिट्रेरी होना चाहिए। अगर सिंपली कांस्टेंट होगा तो उसके लिए नहीं, आर्बिट्रेरी मतलब इसका वैल्यू जो है चेंज हो सकता है, अलग अलग हो सकता है, वो या तो लिख देगा या तो अंडरस्टूड होता है, ठीक है। तो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट जितना होगा ना उतना ही degree का, नंबर ऑफ आर्बिट्रेरी कांस्टेंट जितना होगा वही आपका degree होगा Differential equation का, ठीक है, सॉरी वही order होगा, माफ कीजिएगा, वही क्या होगा, order होगा Differential equation का, equal to order of Differential equation. तो जैसे यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि दो जो है आपको दिया हुआ है पैरामीटर ए और बी, तो इसका order ऑफ order क्या आएगा, दो आएगा, अंडरस्टूड है, ठीक है, चूंकि दो दिया हुआ है तो आपको यहाँ पे इसको दो बार डिफ्रेंशिएट कर देना है, ठीक है। और दो बार डिफ्रेंशिएट करने के बाद तो मैक्सिमम आप परमिसिबल हैं कि आप दो बार डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर सिर्फ एक कांस्टेंट होता तो हमारे पास में परमिट होता, हम परमिसिबल होते कि हम एक ही बार करेंगे। तो जितना कांस्टेंट है आप उतना ही बार इसको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं फर्स्ट। और फाइनली आपको दोनों दोनों कांस्टेंट को क्या कर देना है, आपको हटा देना है, मतलब इन दोनों कांस्टेंट को आपको एलिमिनेट कर देना है, ठीक है। तो जो बचेगा वही आपका इक्वेशन कहलाएगा। तो अब इसका तरीका देखो क्या होता है, आपने पढ़ा होगा, मैं एक बार जस्ट इसको रिकॉल कर दे रहा हूँ। तो इससे मान लो आपको यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या दिया है, y is equal to eight e to the power three x plus b e to the power minus two x. अब हम लोग डिफ्रेंशिएट करते हैं, दो बार करेंगे क्योंकि दो दो कांस्टेंट है, तो एक बार किए तो dy by D x क्या आ जाएगा, ठीक है, three a e three x minus two b e minus two x, ये आ गया। एक बार और कर दीजिए, ठीक है, बहुत जल्दी बन जाएगा, कोई इशू नहीं है। तो d two y by d x square again करेंगे क्योंकि दो बार करना है, यहाँ पे आपका आ जाएगा nine a e to the power three x, यहाँ पे आपका आ जाएगा four b e to the power minus two x, ठीक है। अब देखिए आपको ए और बी को एलिमिनेट करना है, तो ए और बी को एलिमिनेट करने के लिए हम लोग यहाँ पे बहुत ही सिंपल टेक्निक लगा सकते हैं, ठीक है, और काफी जल्दी बन जाएगा। अब उसके लिए जैसे ए और बी को आपको एलिमिनेट करना है, तो मेरे पास में तीन इक्वेशन हो गया, ये हो गया एक, ये हो गया दो और ये हो गया तीन, ठीक है। इन तीनों इक्वेशन का यूज करके हम लोग ए और बी को हटाएंगे। देखिए कैसे हटा सकते हैं, तो जैसे मैं अगर देखूं तो मैं यहां से यहां से चाहूं तो मैं पहले बी को एलिमिनेट कर लूंगा और फाइनली यहां से मैं क्या कर लूंगा, ए को एलिमिनेट कर लूंगा, ठीक है। तो एक तरीका ये हो गया। दूसरा ये हो गया कि हम लोग इसको डायरेक्ट थ्री से मल्टीप्लाई कर ले, कर लेंगे तो हमारा वहां से भी काम हो सकता है, ठीक है। तो कोई भी एक तरीका लगा दीजिए, कोई इशू नहीं। तो मैं देखो मैं टू को यूज कर रहा हूँ, टू को यूज करूंगा तो क्या हो जाएगा, मैं यहाँ से लिख सकता हूँ क्या, two b e to the power minus two x, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका वैल्यू हो जाएगा three a e three x, ठीक है, minus d y by d x, ये आ जाएगा जी।
क्लियर है। अब देखो ये जो मेरा वैल्यू आ गया, ठीक है, तो इससे मेरा b हट जाएगा, तो हम लोग इक्वेशन थ्री का यूज करके यहाँ पे इसको पुटअप कर देते हैं, ठीक है। तो थ्री से देखो क्या आ जाएगा, यहीं पे मैं कर देता हूँ थ्री इंप्लाइज आपका यहाँ पे आ जाएगा d two y by d x square, right, equal to nine a e to the power three x. अच्छा देखिए यहाँ पे टू बी ई का पावर माइनस टू एक्स है, तो यहाँ पे फोर है तो एक टू आपका बच जाएगा, तो टू इंटू बाकी का वैल्यू हम लोग ये डाल देंगे, तो three a to the power three x और minus d y by d x, ठीक है जी। तो ये आ गया। तो ये जो आ रहा है थोड़ा इसको और अच्छे से लिख लेते हैं हम लोग क्या आ रहा है हम लोगों का। तो देखो हम लोगों का यहाँ पे आ जा रहा है this implies d two y by d x square is equal to क्या आ रहा है, तो यहाँ पे देखो ये नाइन हो गया, ये थ्री आपका फिफ्टीन हो जा रहा है, तो fifteen a to the power three x, ठीक है, और माइनस आ जा रहा है two d y by d x. अब हमको फाइनली जो है सिर्फ यहाँ से ए को हटाना है, ए मेरा हट जाएगा तो दोनों जो आपके कांस्टेंट है वो एलिमिनेट हो जाएंगे, तो आपका आंसर आ जाएगा। तो अभी इस ए को हटाने के लिए हम लोग यहाँ पे इक्वेशन वन और टू का यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि वन और टू दोनों को ऐसा करते हैं कि ऐड कर देते हैं, वन को टू से मल्टीप्लाई करते हैं और इसको ऐड कर देते हैं, तो इससे क्या होगा, ये बी वाला टर्म कट जाएगा और आपको ए मिल जाएगा, फिर हम इसको वहां पे डाल देंगे तो काम हो जाएगा, ठीक है। अब देखो तरीका काफी कई सारा है, आप चाहो तो इक्वेशन वन और टू को यूज करके आप ए और बी दोनों निकाल लेते हैं, जैसे हम इक्वेशन को सोल्व करते हैं और वैल्यू निकालते हैं और फिर उस ए और बी को यहाँ पे डाल देते हैं तब भी आपका बन जाता। तो कोई भी आपको वे अपनाना है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे चलो मैंने वन को टू से मल्टीप्लाई किया, टू से ऐड कर दिया, क्या किया, वन को टू से मल्टीप्लाई किया और टू में ऐड कर दिया, तो आपका ये टर्म कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अच्छा तो इधर क्या आएगा, इधर हमारा आ जाएगा two y plus d y by d x is equal to क्या आ जाएगा, यहाँ पे टू और यहाँ पे थ्री, तो two three five a to the power three x आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से a to the power a e to the power three x को निकालेंगे तो इधर क्या हो जाएगा, फाइव से डिवाइड हो जाएगा, तो a e to the power three x equal to क्या आ जाएगा, one by five two y plus d y by d x. इसको ला करके यहाँ पे डाल दीजिए, ठीक है, a e to the power three x को यहाँ पे, तो मेरा क्या आ जाएगा, तो मेरा फाइनली आ जाएगा d two y by d x square equal to fifteen पहले से है, ठीक है। तो क्या आ रहा है वैल्यू, वैल्यू आ रहा है one by five two y plus d y by d x. ध्यान दीजिएगा ना, इस पूरे को मैंने निकाल दिया, ठीक है, इस पूरे को मैंने यहाँ से डाल दिया, माइनस क्या है, माइनस है two d y by d x. तो हमारा क्या आ जा रहा है, यहाँ पे फाइव थ्री जो आपका कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनली जो आएगा वो आएगा d two y by d x square, ठीक है जी। और ये देखो आपका three d y by d x और माइनस टू, तो आपका हो जा रहा है minus d y by d x, इधर ले आएंगे तो ठीक है, चूंकि इधर थ्री है माइनस टू तो प्लस वन बचेगा, उधर minus d y by d x चला गया, और ये सिक्स वाई है तो minus six y equal to zero. तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा, d two y by d x square minus d y by d x minus six y, ठीक है। तो ये जो है हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो दिख रहा है ना, ये आपका करेक्ट ऑप्शन है। आप देख सकते हो कि एग्जैक्टली आपका यहाँ पे वही आंसर दिया हुआ है, ठीक है। देखो भारी क्वेश्चन नहीं होता है, बस जो मैंने तरीका बताया है उसी से आपको करना है, और ऐसा ही आपने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा, याद कीजिए, ठीक है। तो अगर आपको कोई इक्वेशन दिया हुआ है तो जस्ट आपको उसमें देखना है कि कितना आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, हम उतना ही बार डिफ्रेंशिएशन पहले कर लेंगे। जितने मेरे पास में इक्वेशंस बन जाएंगे उनका यूज करके आपको आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को एलिमिनेट कर देना है, बस आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलो इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन को आप पॉज कीजिए, बनाने की कोशिश कीजिए, बिल्कुल बनेगा। तो आई होप आपसे बन गया होगा। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। देख लीजिए, बोलता है the differential equation of family of parabola with foci foci at origin and axis along the x axis, ठीक है। तो अब इसके लिए थोड़ा सा आपको ज्योमेट्री जानना पड़ेगा, और ज्योमेट्री भी मैंने काफ़ी अच्छे से पढ़ाया है, उसको आप देख सकते हो, प्ले लिस्ट है पूरा। तो पहले आप देखिए पैराबोला का इक्वेशन क्या होगा जिसका के जो फोसाई है वो ओरिजिन पे है। तो देखो ऐसा पैराबोला है हमारा, ठीक है, कि फोसाई आपका ओरिजिन है, इस तरह का पैराबोला है, ठीक है, इस तरह से खुलेगा तभी आपका जो ओरिजिन है ना वो क्या हो जाएगा, वो मेरा फोसाई हो जाएगा, ठीक है। एस ये पैराबोला है, ये मेरा एक्स एक्सिस हो गया, ये मेरा हो गया क्या वाई एक्सिस। तो इस केस में मैं सपोज करता हूं कि ये डिस्टेंस क्या है, ये डिस्टेंस ए है, तो ऐसे में ये पॉइंट क्या हो जाएगा माइनस ए जीरो, और ये आपका क्या बन जाएगा वर्टेक्स, ठीक है जी। और चूंकि एक्सिस एक्स एक्सिस है तो ठीक है, तो अब लिखना काफी इजी है। इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो इक्वेशन हो जाएगा हमारा y square equal to four a x plus a, ठीक है। क्योंकि अब आप निकालोगे तो यहाँ से माइनस ए निकल जाएगा, यहाँ से जीरो, तो आपको मिल जा रहा है वर्टेक्स माइनस ए जीरो। तो ये आपका पैराबोला है, ठीक है। तो इसमें आप देखो कि नंबर ऑफ आर्बिट्रेरी कांस्टेंट कितना है। अगर हम बात करें नंबर ऑफ आर्बिट्रेरी कांस्टेंट का, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, तो ये कितना है, तो ये आप देख रहे हो कि यहाँ पे सिर्फ एक है, क्योंकि ए का ही ओनली यूज किया गया है ना, बी तो है नहीं, तो एक ही है। क्योंकि ए ए आपको कितना बार आया ये नहीं देखना है, कितना जो है अलग अलग आया है, तो यहाँ पे सिर्फ ए ही आया है, तो ओनली वन कांस्टेंट है, यानी हमको जो डिफरेंशिएशन अलाउ होगा वो ओनली वन टाइम होगा, एक ही order का आपको आंसर मिलने वाला है। और ऑप्शन भी देखो सब एक ही order में दिया है, ठीक है। तो चलो एक बार डिफरेंशिएशन कर लेते हैं। तो डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू क्या हो जाएगा मेरा एक्स, ठीक है जी। चलो यहाँ से क्या आ जाएगा two y d y by d x is equal to, यहाँ पे इसको चाहो तो ऐसे लिख दो four a x plus four a square, ठीक है। ये पूरा कांस्टेंट हो जाएगा, तो कांस्टेंट का जीरो, तो ओनली आपका बचेगा क्या, फोर ए बचेगा। क्लियर है। अब देखो यहाँ पे दो टेक्निक होता है जिससे हमको ए हटाना है, ठीक है। तो हम या तो इक्वेशन इसको मान लो वन मान लेते हैं, तो इसको हम यहाँ से हम ए को या तो एलिमिनेट करके यहाँ डाल सकते हैं, ठीक है, और या तो यहीं से ए को निकाल करके हम वहां डाल सकते हैं। हमको सिंपली एक ऐसा Differential equation चाहिए जिसमें ए ना हो। जो इजी होगा वो करेंगे। तो यहाँ पे इजी देखो ये है कि यहीं से आप ए को अलग कर लीजिए, तो ये टू टू आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा आ जा रहा है one by two y d y by d x, ये आपका ए का वैल्यू आ गया।
अब इस ए को चाहो तो यहाँ पे डाल दो इक्वेशन वन में, तो वन, वन का वन इंप्लाइज क्या हो जाएगा, y square equal to four, ठीक है, one by two, y d y by d x, जहां भी ए है ना वहां पे आपको ये वैल्यू पुटअप कर देना है, ठीक है, into x plus one by two y d y by d x. अब इसको बस सिंप्लीफाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे टू टू जो आपका कट जाएगा, ठीक है, तो आपका आ जा रहा है y square equal to, multiply करेंगे तो two x y d y by d x, ठीक है, और यहाँ टू टू आपका कट जाएगा तो प्लस हो जाएगा मेरा y d y by d x का होल स्क्वायर, ठीक है, तो y square d y by d x का होल स्क्वायर। तो आप देखो यहाँ पे आपको अप, आ, अपना ऑप्शन मिलाना है, तीनों तरफ देखो दोनों तरफ y है, एक y को कॉमन लेकर के अगर, अगर हम हटा दें तो ये y आपका हट गया, ये y कैंसिल हो जाएगा यहाँ से ये, तो आपका बच रहा है क्या, y equal to two x d y by d x plus y d y by d x का होल स्क्वायर। तो आप मिला लो y d y by d x का whole square plus two x d y by d x minus y, ठीक है जी। तो यही यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है, ए नंबर ही हम लोगों को दिख जा रहा है, ओके, क्योंकि ये y उधर जाएगा तो माइनस में आएगा, क्लियर है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो देखो आसानी से बनेगा, बिल्कुल आपको कॉन्फिडेंट होकर बनाना है, ठीक है, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे करते जाइएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे। टेन नंबर को ट्राई करो खुद से, डेफिनेटली बनने वाला है क्वेश्चन आपसे। टेन नंबर क्या बोलता है, टेन बोलता है the differential equation of all non horizontal lines in a plane is, ठीक है। तो देखो एक प्लेन में आपको लेना है differential equation of all non horizontal line, ठीक है जी। तो देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन क्या होता है, जैसे मान लो कि मेरा कोई भी प्लेन है, ठीक है, तो अगर हम एक्स एक्सिस है, मान लीजिए एक्स एक्सिस की बात करें तो एक्स एक्सिस में इसके जो भी पैरेलल लेंगे वो क्या होगा, वो आपका हॉरिजॉन्टल लाइन होगा, ठीक है। अगर हम एक्स वाई प्लेन में बात करें तो ये वाई इक्वल टू क्या होगा, ए इसका इक्वेशन होगा। तो आपको लेना है नॉन हॉरिजॉन्टल, तो इसका मतलब कोई भी जनरल लाइन ले लीजिए, जैसे हम ले लेते हैं, ठीक है, लेट लाइन इज, लाइन क्या ले लेंगे, लाइन ले लेते हैं हम a x plus b y equal to c, ये जनरल इक्वेशन हो गया लाइन का, ठीक है, ओके। अच्छा, और ये एक्स वाई प्लेन में है, चूंकि एक प्लेन में आपको लेना था। तो अब यहाँ पे आप देखोगे कि आपके पास में कितना कांस्टेंट है, तो दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है ए और बी, यानी आप पर, आपको परमि, ये आप परमिसिबल हैं कि आप इसमें यहाँ पे कितना बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे, दो बार। तो दो बार करिए बिल्कुल, तो एक बार करेंगे तो a into one plus b d y by d x equal to zero, ये आ गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे देखो मैं दो ही बोल रहा हूँ, ये सी जो होता है ये फिक्स कांस्टेंट होता है, आपको पता है। जब भी आप कोई लाइन लेते हैं तो for different a and different b आपको डिफरेंट लाइन मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो सी है ये आपका एक फिक्स्ड कांस्टेंट है, इसको हम लोग फिक्स्ड ही रखेंगे तो हमको डिफरेंट डिफरेंट लाइन मिलता चला जाएगा, क्लियर है। हाँ, अगर आप सी को भी बदलोगे तो आपको अलग लाइन मिलेगा, बट यहाँ पे हम आर्बिट्रेरी कांस्टेंट क्या जनरली जो हम लोग लेते हैं वो क्या लेते हैं, ए और बी लेते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि यहाँ पे हम, हमारे पास में कितना है, दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, तो हम इसको दो ही बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो एक बार कर लिया, एक बार और करोगे तो ये जीरो हो जाएगा, प्लस क्या बचेगा, प्लस हमारा बचेगा b D two y by d x square equal to zero. अब बी भी आपका यहाँ से हट जाएगा, तो simply d two y by d x square ये आपका जीरो आएगा, ठीक है। यही आपका यहाँ पे क्या है जी, करेक्ट ऑप्शन है। क्लियर है, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर क्या है यहाँ पे देखो क्वेश्चन नंबर हमारा आ रहा है इलेवन। अब सारे क्वेश्चन आपसे बनेंगे, ठीक है, आप बिल्कुल बिंदास ट्राई करते जाइए, आपसे सारा क्वेश्चन बनते चला जाएगा। यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोलता है differential equation representing the curve this, ठीक है, जहाँ ए बी आपका आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है। तो चलिए इसको आप ट्राई कीजिए, इस तरह का क्वेश्चन तो हम लोग देख ही चुके हैं ऊपर में। तो यहाँ पे बस ये है कि आपके पास में दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, ए और बी, ठीक है। तो ए और बी है तो आपको दो बार डिफ्रेंशिएशन करना है, और दो बार डिफ्रेंशिएशन करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली ए और बी को हटाने का कोशिश करना। तो वीडियो पॉज करो, डेफिनेटली आपसे ये बन जाएगा। आई होप आपसे बन गया होगा, देख लेते हैं क्या करेंगे। दो बार डिफ्रेंशिएशन कीजिए यहाँ पे, तो two y d y by d x, ठीक है, इसको ऐसे लिख दो four a x plus four a b, ये टर्म पूरा कांस्टेंट हो गया मेरा। हाँ, तो two y d y by d x equal to क्या आ जाएगा, फोर ए आ जाएगा फर्स्ट टाइम डिफ्रेंशिएशन में। यहाँ से तो हमको भाई देखो ए का वैल्यू मिल गया एकदम बिल्कुल आसानी से, one by two y d y by d x, तो ए तो मिल गया, ठीक है। अब एक बार और आपको डिफ्रेंशिएशन करने का परमिशन है, यहीं से हम एक बार और डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये टू को हटा दीजिए, इधर आप ले आइए, तो यहाँ आपका टू बचेगा, ठीक है। चलो एक बार और करेंगे तो you into we में यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, आपका आ जाएगा d y by d x और d y by d x का होल स्क्वायर हो जाएगा, plus y d two y by d x square, ठीक है। इधर पूरा कांस्टेंट है तो आपका क्या हो गया, जीरो। तो अब लो, अब तो ए का जरूरत ही नहीं है, क्योंकि ए और बी अपने आप हट गया, और जहां दो बार डिफ्रेंशिएशन किए तो ये तो बहुत लॉलीपॉप आ गया, तो यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बस यहाँ पे आप देख लीजिए कौन सा आपका करेक्ट ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट दिख रहा है, ठीक है। काफी आसानी के साथ में बनेगा, कोई इशू नहीं होगा, ठीक है। तो ये तो इजी क्वेश्चन निकल गया। तो कई बार ऐसा होगा कि आप जब हटाएंगे आर्बिट्रेरी कांस्टेंट को, बस आपको ये देखना है कि कितना आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है, हम कितना बार डिफ्रेंशिएशन कर सकते हैं, और उतना बार आपको जरूर करना है, ठीक है। जैसे ऊपर देखे थे कि इसी तरह का क्वेश्चन था लेकिन एक ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट था, तो वो थोड़ा अच्छा क्वेश्चन हो गया। बट यहाँ पे दो बार करने के लिए जब बोला तो दो बार करते ही आपका सारा फिनिश हो गया गेम, ठीक है। तो ऐसे भी आपका क्वेश्चन जल्दी हो जाता है। चलो आगे देख लेते हैं फिर। अब देखिए यहाँ पे, अब फिर आगे हम लोग बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखो फिर से सॉल्यूशन ऑफ Differential equation का क्वेश्चन आ गया कि इसको आप जो है डिफरेंशिएशन, इसको आप सोल्व कीजिए, ठीक है। तो काफी आसानी से सोल्व हो जाएगा क्योंकि अब सॉल्यूशन पे बात हो रही है। तो अब जो सॉल्यूशन का जो जनरल टेक्निक है, तो जो फर्स्ट टेक्निक है वो हम लोग वन बाय वन बात करेंगे। तो जो फर्स्ट टेक्निक है वो, वो क्या है, वो है सिंपल separable. आपको सबसे पहले ये देखना है ना कि क्या हम सिंपली सेपरेट कर सकते हैं, यानी एक तरफ सिर्फ dy और फंक्शन ऑफ y हो और एक तरफ सिर्फ dx और फंक्शन ऑफ x हो। अगर ऐसा हो जाएगा तो इंटीग्रेट इजिली हो जाएगा और आपका काम भी काफी आसानी से हो जाएगा, ठीक है।
तो जैसे यहाँ पे देखिए बिल्कुल कर सकते हैं, हम लोगों को दिख रहा है, देखते ही आपको समझ में आएगा कैसे। देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ d y by root under one minus y square equal to minus d x by root under one minus x square. कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। आप देख लीजिए, इसको इधर करेंगे ये नीचे आ गया, ये ऊपर चला गया, ठीक है। अब ये इजी टू इंटीग्रेट है, दोनों फॉर्मूला फेमस है। ये क्या होता है, ये आपका होता है साइन इनवर्स वाई, ये होता है हमारा साइन इनवर्स एक्स, ठीक है, माइनस में, और एक कांस्टेंट लगा दो, तो इसको इधर लाएँगे तो क्या हो जाएगा, sine inverse x plus sine inverse y, ठीक है। तो एकदम लॉलीपॉप क्वेश्चन है, सिंपल separable सबसे पहले आपको चेकआउट करना है, ठीक है। देखो यहाँ पे अगेन थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, एकदम लॉलीपॉप क्वेश्चन है उसी तरह का। आप बनाइए, आप बनाइए और देखिए, ठीक है, बिल्कुल बनना चाहिए, ठीक है, बन भी गया होगा अब तक। देख लेते हैं कैसे किया आप लोगों ने। यहाँ पे सिंपली सेपरेट करेंगे तो d y by one plus y square equal to d x by one plus x square, ठीक है, इंटीग्रेट हो जाएगा इजली ये, तो आपको ये देगा tan inverse y is equal to tan inverse x, ठीक है, और प्लस एक लगा देते हैं कांस्टेंट टेन इनवर्स सी। अब आप बोलोगे सर आंसर नहीं मैच कर रहा, भाई करेगा, थोड़ा सब्र रखिए। क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे इसको ऐसे कर लेते हैं, tan inverse y minus tan inverse x को एक तरफ कर लेते हैं, ठीक है। अगर आंसर नहीं आ रहा है तो कुछ कदम आगे बढ़िए, बिल्कुल मोहब्बत से आंसर मिलेगा, घबराना नहीं है, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखो मैं क्या कर रहा हूँ, tan inverse a minus tan inverse b का फॉर्मूला अप्लाई कीजिए तो क्या आ जाएगा, tan inverse a minus b by one plus a b equal to tan inverse c, ठीक है। अब आपका टेन इनवर्स हट सकता है, दोनों तरफ से हटा दीजिए, तो y minus x by one plus x y equal to क्या बचेगा, सी। तो आपको दिख रहा है यहाँ पे, आप इसको क्रॉस करेंगे तो आपको देखो ये आंसर आंसर आ गया, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कभी कभार थोड़ा सा आपको आगे बढ़ना पड़ता है अगर आपको आपके इनिशियल स्टेज में आंसर मैच नहीं कर रहा तो, तो बिल्कुल मैच कर गया होगा, बहुत आप लोग सिंसियर बच्चे हैं, इस तरह का काम पहले से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, फोर्टीन नंबर है यहाँ पे। फोर्टीन नंबर क्या बोलता है, द Differential equation रिप्रेजेंट्स, क्या रिप्रेजेंट करता है, फैमिली ऑफ हाइपरबोला या फैमिली ऑफ सर्कल या फैमिली ऑफ पैराबोला या फैमिली ऑफ सर्कल जिसका सेंटर एक्स एक्सिस पे है, या फैमिली ऑफ सर्कल जिसका सेंटर वाई एक्सिस पे। देख लीजिए, सोल्व कर लीजिए, लॉलीपॉप क्वेश्चन है, यहाँ पे भी सिंपली सेपरेट हो जाएगा इजिली। देखो y d y by d x plus x equal to c है ना, चलिए इसको ऐसे लिख देते हैं, y d y by d x is equal to c minus x. इसको मोहब्बत से कीजिएगा तो y d y is equal to c minus x और डी एक्स हो गया। इंटीग्रेट करना इजी है, इंटीग्रेट कीजिए, y square by two is equal to c x minus x square by two, ठीक है, ये आ जाएगा। और एक कांस्टेंट चलो के ले लेते हैं। अच्छा अब देखिए क्या आ गया, x square by two plus y square by two minus c x equal to k, ऐसे लिख दिया। इसको और अच्छे से लिखो मोहब्बत से, x square plus y square minus two c x equal to k, ऐसा लिख दिया। और प्यार से लिखिए x square बल्कि यहाँ पे मैं इसको ऐसे करने वाला हूँ, ठीक है, क्या एक्स एस एक्स माइनस सी का होल स्क्वायर, ठीक है, एक्स माइनस सी का होल स्क्वायर। इससे देखिए, इससे क्या होगा कि क्या चेंज होगा देख लेते हैं। मतलब हमको दिख रहा था कि भाई सर्कल है, ठीक है, यहाँ पे भी कोएफिशिएंट वन है, यहाँ भी कोएफिशिएंट वन है, दोनों का कोएफिशिएंट इक्वल है, यानी ये सर्कल है। तो इसको हम थोड़ा सा स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दे रहे हैं। तो x माइनस सी का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर आपको मिल जाएगा, टू सी एक्स मिल जाएगा, एक प्लस सी स्क्वायर है जो एक कांस्टेंट है, ठीक है। तो आप यहाँ पे चाहो तो लिख सकते हो के प्लस सी स्क्वायर, तो कोई फर्क नहीं पड़ा। अब इसको और प्यार से लिखेंगे ना भाई, तो बस ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, ये कोई भी रेडियस है तो इसको आर स्क्वायर लिख दीजिए। ये एक सर्कल आ गया। इस सर्कल का सेंटर कितना है, तो सेंटर आप देखोगे इसका सेंटर है सी जीरो, सेंटर क्या है सी जीरो, और रेडियस आर है। तो ये जो सेंटर है ये कहाँ पे लाई कर रहा है, एक्स एक्सिस पे, ठीक है, यानी इसका सेंटर एक्स एक्सिस पे लाई करेगा। और for different C and different R we have a different circle, हमको डिफरेंट डिफरेंट सर्कल मिलेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये एक फैमिली ऑफ सर्कल को डिनोट करता है जिसका सेंटर क्या है, एक्स एक्सिस पे है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे क्या हो गया, करेक्ट हो गया, ठीक है। तो बिल्कुल बिंदास तरीके से बनेगा, लॉलीपॉप क्वेश्चन है, ठीक है, ये सब आपको ऐसे ही बनाना है। अब देखिए, अब यहाँ पे देखो यहाँ आंसर भी दिया हुआ है, चाहो तो आप मिला लेना। इसे मैंने पूरा ये पीडीएफ तैयार किया है आपके लिए, और अब इसके बाद इसी सीरीज में काफ़ी सारे क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। डिफरेंट जो फेमस मेथड्स हैं, होमोजीनियस टेक्निक है, लीनियर Differential equation है, वो सब भी आएगा, तो सब भी आपको देखना है। प्रैक्टिस सेट भी मैं आपको दे रहा हूँ और दिया है मैंने आपको कोर्स में, तो वो भी आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो कोई कमी नहीं छोड़ता मैं, और मैं चाहता हूँ कि आप भी ईमानदारी से पढ़ें। डेफिनेटली आप पढ़ेंगे, याद रखिए कि आपको कोई भी गाइड सिर्फ एक रास्ता दिखाता है, आपको समझा देता है, लेकिन एक्चुअली जो स्किल है वो आपको पैदा करना होता है, सो that कि आप एग्जाम में फिल्टर होकर के, बहुत कम सीट्स होते हैं जनरली, तो उन सीट्स के लिए, के लिए आप सिलेक्टेड हो जाओ। तो ये बच्चे के स्किल, और बच्चा का स्किल देखो भाई मोहब्बत से पढ़ने से आता है, ठीक है। आप मोहब्बत से पढ़ें, ईमानदारी से सारे नॉर्म्स को जाने, रूल्स को याद रखें, फॉर्मूलाज आपका काफ़ी अच्छा हो, और थोड़ा सा फिर प्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए, डेडिकेटेड रहेंगे, कोई एग्जाम टफ नहीं होता, डेफिनेटली आपका हो जाएगा। तो चलो अब इसी खुशी में, इसी इसको आप जो है <laughs> आपके लिए ये होमवर्क छोड़ दे रहा हूँ। लॉलीपॉप क्वेश्चन दिख रहा है, ठीक है, बिल्कुल हो जाएगा, करके जरूर कमेंट कीजिएगा कि हाँ मेरा आंसर आ गया। तो आई होप आपके लिए लेक्चर फ्रूटफुल रहा होगा, अच्छा लगा होगा लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं subscribe कीजिए, ठीक है। और अगर आप पूरा मेरा कोर्स चाहते हो तो लाइक आप jharkhand TGT वगैरह की तैयारी कर रहे हो, आपका ये सिलेबस है पूरा, या KVS की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, जहाँ भी आपका ये calculus वगैरह का सिलेबस है, तो डिफरेंट मैंने कोर्सेज डिजाइन किया हुआ है। मेरा ऐप है MSC learn honestly, ठीक है, इसको आप जा करके देखिए, आपको ये प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, वहाँ से आप इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आप काफ़ी सिस्टमेटिक वहाँ पे देखेंगे कि कोर्सेज हैं, काफ़ी कम प्राइस में है। आप मेरे कोर्सेज में systematic lecture, lot of MCQs topic wise, ठीक है, उसके बाद टेस्ट सीरीज भी काफ़ी सारा कोर्स में अवेलेबल है, वो भी आप देख सकते हो। और आप मेरे से डाउट पूछ पाओगे, आपको मैं पीडीएफ देता हूँ, ठीक है, प्रैक्टिस करने के लिए भी, रिवीजन करने के लिए काफ़ी मज़ा आता है, अच्छा फीडबैक है, डेफिनेटली आपको ही फायदा करेगा। पढ़ते रहिए। Thank you very much.